तो एक दमदार Projector लॉन्च कर दिया है Zebronics ने और इसके अंदर में आपको टच पैनल भी देखने को मिलता है। ये है Zebronics का नया Pixaplay 58 projector. हर चीज की बात करेंगे, पूरी टेस्टिंग करेंगे। अंडर 20,000 ये Projector आता है, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अब इसमें आपको मिलते हैं 11,500 ल्यूमेन, साथ ही में 533 सेंटीमीटर की स्क्रीन बना सकता है। मल्टी कनेक्टिविटी है, 50,000 आवर्स की लैंप लाइफ है, iOS screen mirroring भी है और Miracast भी है इसमें। इसमें डुअल बैंड वाईफाई मिलता है, ब्लूटूथ का वर्जन 5.0 है इसमें, क्वाड कोर प्रोसेसर इसमें लगा हुआ है। बॉक्स को अनबॉक्स करते हैं, पहले देखते हैं बॉक्स के अंदर हमें क्या-क्या देखने को मिलता है। तो यहाँ पे पैकेजिंग इस तरह से देखने को मिलती है, Projector है, साइड में कुछ एक्सेसरीज हैं, एक्सेसरीज आपको दिखाता हूँ। अब ये जो रिमोट है इसमें प्रोजेक्शन सेटिंग के लिए आपको डेडिकेटेड बटन मिलता है, सोर्स के लिए बटन मिलता है, साथ ही में मेन्यू का बटन भी देखने को मिल जाता है। रिमोट जो है इसका बढ़िया तरीके से काम भी करता है, आगे आपको बताऊंगा वो भी। पावर की केबल देखने को मिल जाती है, साथ में HDMI cable भी बॉक्स में ही आपको देखने को मिलती है। क्यूआर कोड के लिए एक सिंपल सा पेपर वर्क दे रखा है, अगर आपको उसकी यूजर मैनुअल डाउनलोड करनी है इसे स्कैन कर सकते हैं आप। साथ में क्लीनिंग क्लॉथ भी मिलता है। ये है वो मेन Projector. Projector देखने में काफी बढ़िया लगता है, पूरा व्हाइट लुक के साथ में आता है। Projector की लुक्स तो बढ़िया है। यहाँ पे लेंस कैप दे रखी है रबड़ की, डेफिनेटली काम आ सकती है, आपके डस्ट से बचाएगा आपके Projector को। ऊपर की तरफ में आपको टच पैनल दे रखा है जिसमें आपके सारे ही मेन्यू के बटन आपको दे रखे हैं। इनकेस रिमोट इधर उधर हो जाए, इन बटन से आप जो है फायदा उठा सकते हैं। अब ये Projector आता है आपका मैनुअल फोकस के साथ में और कीस्टोन इसमें आपको 4D भी मिल जाएगा। अभी जो टच पैनल दे रखा है ना यहाँ पे, ये भी अच्छे से काम करता है। इस तरह के हम प्रोजेक्टर्स पहले भी टेस्ट कर चुके हैं। बैक साइड में आपको जो है डुअल स्पीकर देखने को मिलते हैं। स्पीकर कितने वॉट के हैं वो मेंशन नहीं है, लेकिन मेरे हिसाब से 10 वॉट के स्पीकर्स यहाँ पे आपको मिलेंगे। आईआर सेंसर है बैक साइड में और पावर का पोर्ट है। जब मैंने इसको टेस्ट किया ओवर हीटिंग नहीं मिली। एक साइड में आपको एयर इंटेक देखने को मिल जाता है यहाँ पे इस तरफ, और दूसरी साइड में आपको एयर आउट के लिए भी आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। पोर्ट्स भी इसमें अच्छे खासे आपको दे रखे हैं। ऑडियो का पोर्ट है, उसके अलावा आपको AV का पोर्ट मिल जाता है। पुराना सेट टॉप बॉक्स आराम से कनेक्ट हो जाएगा। HDMI के इसमें 3 पोर्ट्स दे रखे हैं, तो ये काफी अच्छी बात है, मल्टी कनेक्टिविटी बन जाती है। और 2 USB के पोर्ट्स आपको इसमें देखने को मिलते हैं। तो इस तरह की लुक आपको नीचे से देखने को मिलती है। और यहाँ पे जो है आपको एक यहाँ पे ये स्क्रू दे रखा है, टेबल पे आपको उसकी हाइट जो है ऊपर नीचे करनी हो तो इसकी मदद से कर सकते हैं। और सिंगल थ्रेड दे रखा है जिसकी मदद से ट्राइपॉड या सीलिंग माउंट भी कर सकते हैं। दस हजार रुपये में आपको ऑटो फोकस वाले Projector मिल जाते हैं, लेकिन इसमें है मैनुअल फोकस। और मैं कई बार बोल भी चुका हूं कि यार मैनुअल फोकस जो है ना मुझे पर्सनली अच्छा लगता है। बाकी अगर आपको नहीं अच्छा लगता तो ऑटो फोकस वाले प्रोजेक्टर्स का रिव्यू मैं करता हूं, उनको आप टेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे जो है मैनुअल फोकस ना खराब नहीं होता, लॉन्ग टर्म के लिए बढ़िया रहता है। और यहाँ पर टच पैनल पे भी आपको जो है व्हाइट एलईडी ग्लो मिलती है। इस तरह की लुक आपको इसमें देखने को मिलेगी। और यहाँ पे 10 से 15 सेकंड में जो है इसका बूट टाइम है इसका। ये है इसकी मेन होम स्क्रीन। अब मैंने लाइट बंद कर दी है। पिछले वीडियो में मैंने आपको एक और Projector दिखाया था Zebronics का, उसका मेन्यू और इसका मेन्यू का स्टाइल सेम है। एंड्रॉइड 9 पे रन कर रहा है और इसमें आपको कुछ बिल्ट इन ऐप्स भी देखने को मिल जाती हैं, जैसे कि Netflix, Prime Video, built in Play Store भी है, office सूट भी है।
वन जीबी की रैम है, एट जीबी की रोम इस Projector में आपको मिलती है। डुअल बैंड वाईफाई के साथ में आता है, ब्लूटूथ का वर्जन 5.0 है इसमें। प्रोजेक्शन सेटिंग्स के अंदर में आपको जो है यहाँ पे प्रोजेक्शन मोड देखने को मिल जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे कीस्टोन को जो है वो अभी आप यहाँ रिमोट की मदद से एडजस्ट कर सकते हैं। एंड यहाँ पे इसी के साथ में 4 पॉइंट कीस्टोन का ऑप्शन भी आपको देखने को मिलता है। ये अच्छी बात है। अगर आप इसको सीलिंग माउंट करेंगे ना, वो सिंगल थ्रेड दे रखा है, तो आप जो है रिमोट पे एक सिंगल बटन की मदद से जो है प्रोजेक्शन की स्क्रीन को उल्टा या सीधा कर सकते हैं अपने हिसाब से। बाकी यहाँ पे आप जो है ये सेटिंग भी जो है रिमोट से कर सकते हैं। प्ले स्टोर के अलावा बिल्ट इन ऐप स्टोर भी दे रखा है। एंड ऐप स्टोर वाली जो ऐप्स हैं वो ईजिली इस पर वर्क भी कर जाती हैं। ये एक फुल एच डी Projector है लेकिन फोर के को सपोर्ट करता है। बिल्ट इन एंड्रॉइड पे ये फुल एच डी ही आपको जो है आउटपुट देने वाला है। लेकिन मैंने इस पर अपना एक्सटर्नल डिवाइस कनेक्ट किया जो कि मेरा सर्टिफाइड एंड्रॉइड टीवी बॉक्स है। आप Firetv stick का भी जो है यूज़ कर सकते हैं। उसको लगाने के बाद में अप टू फोर के की जो फाइल्स होती हैं उसको ईजिली प्लेबैक करता है, यानी फोर के अपस्केल का ऑप्शन इस Projector में आपको मिलता है। मोशन ब्लर का इशू नहीं मिलेगा। क्लैरिटी इसकी लाजवाब है। अप टू 210 इंचेस की स्क्रीन ये Projector बना सकता है। मैंने 100 इंच तक ले जाने की कोशिश की है एंड कलर्स यहाँ पे काफी अच्छे हैं। कॉन्ट्रास्ट बता रखा है यहाँ पे 1500:1, सुनने में कम लगता है ना क्योंकि ये स्टैटिक कॉन्ट्रास्ट रेशियो है। हमने जो और डायनामिक कॉन्ट्रास्ट रेशियो वाले प्रोजेक्टर्स को टेस्ट किया है ना, जिनमें छह हज़ार इस टू वन का कॉन्ट्रास्ट रेशियो होता है, इसकी परफॉर्मेंस भी उन्हीं के बराबर है। तो Zebronics यहाँ पे नंबर्स हमेशा जो है कमी बताता है, लेकिन यहाँ परफॉर्मेंस इस Projector की जस्ट वाव है। कलर्स इसके काफी अच्छे हैं, कॉन्ट्रास्ट इसका काफी बढ़िया निकल के आता है। पेन ड्राइव से मैं ये सैंपल प्ले कर रहा हूँ, क्लैरिटी आप यहाँ पे सामने देख सकते हैं। screen mirroring का ऑप्शन है। अब आपके पास में एप्पल का फोन है या फिर एंड्रॉइड, दोनों की स्क्रीन को आप यहाँ पे मिरर कर सकते हैं। वैसे तो मैं अपने एंड्रॉइड टीवी बॉक्स पे ये गेम खेल रहा हूँ, आप चाहें तो गेमिंग कंसोल भी यहाँ पे लगा सकते हैं। गेमिंग के लिए भी इस Projector को मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूँ। तो गेमिंग भी आपकी जो है इस पर बढ़िया आपको देखने को मिल जाएगी without lag. External device connect करने के बाद में मेन्यू का बटन आप जैसे ही दबाएंगे तो आपको पिक्चर एंड साउंड मोड का ऑप्शन भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे पिक्चर को कस्टमाइज कर सकते हैं एंड इवन साउंड को भी कस्टमाइज करना है तो वो ऑप्शन भी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। लेकिन एक्सटर्नल डिवाइस कनेक्ट करने के बाद ही ये ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। अब एक चीज़ कई बार लोग पूछते हैं कि भाई अगर ओटीटी देखना है तो क्या वो भी फुल एचडी में चलेगा, लेकिन मैं आपको यही कहूंगा जो बिल्ट इन एंड्रॉइड होता है ना इन प्रोजेक्टर्स का, वो ऑफिशियल नहीं होता। बहुत सारे प्रोजेक्टर्स आते हैं इस प्राइस रेंज में, किसी में भी अभी तक मैंने ऑफिशियल एंड्रॉइड नहीं देखा है। हो सकता है आने वाले टाइम पे वो भी देखने को मिल जाए। तो ओटीटी अगर आपको हायर क्वालिटी में देखना है तो Firetv stick रिकमेंडेड है, उसको लगाना ही पड़ेगा आपको, तभी आप जो है हाई क्वालिटी में जो है ओटीटी को भी इंजॉय कर पाएंगे। बाकी इसका जो बिल्ट इन यूट्यूब है उस पर आपको फुल एचडी का सपोर्ट मिलेगा। लेकिन मैंने यहाँ पे पेन ड्राइव लगाई है तो यहाँ पे जो है मेरी आपकी हाई रेजोल्यूशन वाली जो फाइल्स हैं वो ईजिली प्लेबैक होती हैं। प्लस फोर के का सपोर्ट आपको मिल जाएगा अगर आप Firetv stick लगाते हैं या फिर कोई सर्टिफाइड टीवी बॉक्स। अब इस Projector के अंदर में जो अगर साउंड की बात करूँ ना तो इसकी साउंड क्वालिटी तो अच्छी है। वैसे कितने वॉट के स्पीकर है वो मेंशन नहीं है, लेकिन मेरे हिसाब से 10 वॉट के स्पीकर होंगे। आप ये सैंपल सुन लो।
स्पीकर लाउड है, डिस्टॉर्शन नहीं है। बाकी 3.5 पॉइंट फाइव एम एम का जैक आपको दे रखा है, तो आप अपने जो है एक्सटर्नल स्पीकर या हेडफोन्स कनेक्ट कर सकते हैं इस पर। और इस Projector को एज अ ब्लूटूथ स्पीकर अगर यूज करना चाहें, आजकल सारे प्रोजेक्टर्स में इस तरह का फीचर देखने को मिलता है, तो इसको एज अ ब्लूटूथ स्पीकर भी आप यूज कर सकते हैं। Projector का वेट तकरीबन दो किलो है। Projector की बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, ओवर हीटिंग का इशू मैंने इस Projector में नहीं देखा। For the price of twenty thousand rupees, जो इसका करंट प्राइस है nineteen triple nine, under twenty thousand, मतलब ये Projector काफी बढ़िया पिक्चर क्वालिटी निकाल के देता है। तो ये Projector भी उसी कैटेगरी में आता है, one of the best under twenty thousand की कैटेगरी में। अब रिकमेंडेड तो यही है कि बढ़िया पिक्चर क्वालिटी अगर आपको लेनी है तो मैक्सिमम दो सौ दस इंच तक की स्क्रीन Zebronics ने भी रिकमेंड करी है, उतनी मैं भी करता हूँ। उत-, उतनी स्क्रीन पे आपको बढ़िया क्वालिटी मिल जाएगी। कॉर्नर ब्लर का इशू आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि इस पे फोर पॉइंट की स्टोन करेक्शन का ऑप्शन भी है, तो उसको आप इजीली एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी जो इसका मैनुअल फोकस दे रखा है वो काफ़ी बढ़िया तरीके से काम करता है, फोकसिंग इसकी काफ़ी फास्ट हो जाती है। एंड Projector में मैंने किसी तरह का अभी तक लैग नहीं देखा, मैंने इसको लॉन्ग आवर्स तक चलाया है। वैसे इसको अगर आप लॉन्ग आवर्स की बात करेंगे तो लैंप लाइफ की बात भी आती है, फिफ्टी थाउजेंड आवर्स ब्रांड ने बताया है जो इसकी लॉन्ग लाइफ आपको लैंप की मिल जाएगी। बट अगर मैं एवरेज भी पकड़ के चलूँ तो यार थर्टी थाउजेंड आवर्स तो ही निकाल सकता है। और मैं पुराने जितने भी प्रोजेक्टर्स यूज़ कर रहा हूँ अभी तक मैंने लैंप का इशू प्रोजेक्टर्स में फिलहाल में नहीं देखा, और उतना फिर शायद आप यूज़ भी नहीं करेंगे। और अगर इसको डेली भी चलाते हैं तो कहीं ना कहीं यार चार पाँच साल आराम से एक Projector जो है आपका चल जाएगा, बस डस्ट से आपको बचा के रखना पड़ेगा। तो ओवरऑल Projector की परफॉर्मेंस मुझे काफ़ी अच्छी लगी, बिल्ड क्वालिटी के साथ साथ परफॉर्मेंस भी अच्छी दे रहा है ये Projector. ओवर हीटिंग नहीं मिली देखने को, ये अच्छी बात है। बाकी गर्मी का टाइम है ना तो Projector हीट होते हैं, वो नॉर्मल सी बात है, तो उसके लिए आप स्पेस ऐसी चूज करें जहां Projector रखते हैं कि भाई Projector को भी घुटन ना हो। तो for the price point specification इसकी जितनी भी है बढ़िया है, वर्थ है ये Projector लेना। अंडर ट्वेंटी थाउजेंड लेना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है। कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट जरूर करना। इस तरह के गैजेट्स मैं लगातार लाता रहता हूं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलता हूं अगले वीडियो में।